Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Cosmos UGC classes पर। साथियों, जैसा कि हमारी क्लासेज निरंतर रूप से चल रही है, भूगोल विषय को लेकर UGC NET की जो क्लासेज है लगातार क्रमबद्ध रूप से पर डे आपके लिए है अवेलेबल करवाई जा रही है। उसके साथ ही जो फर्स्ट पेपर है उसकी क्लास जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लेकर जो ऑब्जेक्टिव या क्वेश्चंस पहले एग्जामों में आए हुए हैं उनकी भी क्लास अपनी क्रमबद्ध रूप से हर सोमवार को होती है। अन्य जो है पाँच दिन अपनी ज्योग्राफी की क्लास चलती है। तो टोटल अपने सात दिन में से छः दिन अपनी रेगुलर जो क्लासेज नियमित रूप से क्लासेज हो रही है। उम्मीद है कि आप सभी उनका है शानदार तरीके से, जिंदाबाद तरीके से आनंद ले रहे हैं। साथियों, मैंने सोचा कि आपके लिए एक है सिलेबस से संबंधित है वीडियो आपको अपलोड प्रोवाइड करवाऊँ, क्योंकि जब तक आपको है सिलेबस का नहीं पता रहेगा UGC NET का, बिना सिलेबस के आपको सफलता नहीं मिल सकती। जब तक कि सिलेबस आपके टिप्स पे नहीं रहेगा, आपके माइंड में याद नहीं रहेगा, तब तक आप यह नहीं पता कर पाओगे कि क्या अपन को पढ़ना है, क्या अपन को छोड़ना है। क्योंकि भूगोल एक है समृद्ध विषय है, इसमें अनेक चीज़ें हैं, अनेक वस्तु, विषय वस्तु इसमें शामिल की गई है। लेकिन अपन को, जैसा कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ, मैं हर क्लास में बताता हूँ कि Smart Study वाला बंदा यहाँ पे सिलेक्शन लेके जाएगा। जो Smart Study करेगा बंदा वही सिलेक्शन लेके जाएगा। वो क्यों लेके जाएगा? क्योंकि वो लिमिटेड मैटर पढ़ेगा। अब आ, बात आती है कि सर लिमिटेड मैटर कहाँ से पढ़े, क्या पढ़े लिमिटेड मैटर में? तो पहले आपको सिलेबस को ध्यान में रखना है। सिलेबस आपके है माइंड में होना चाहिए कि ये अपना सिलेबस है, मुझे यही पढ़ना है, उसके अलावा एक भी चीज़ आपको नहीं पढ़नी है। आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी यूनिट से कितने क्वेश्चन आते हैं, कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, एग्जामिनर की पसंदीदा जगह कौन सी है, कहाँ से वो क्वेश्चन पुटअप करता है, इत्यादि जो जानकारी है आपको है होनी ज़रूरी है। तो मैंने सोचा आपको एक वीडियो प्रोवाइड करवाया जाए जिसमें ये संपूर्ण जानकारी हो, क्योंकि मेरा यह मानना है, अपने अनुभव के आधार पे बता रहा हूँ और काफ़ी सारे जो विशेषज्ञ हैं उनसे डिस्कस करके मैंने ये जाना है कि बिना सिलेबस के है आपको सफलता नहीं मिलेगी। अगर सफलता मिल भी गई तो वो किसी काम की नहीं रहेगी, क्योंकि आप किसी को एडवाइस क्या दे पाओगे, यानी कि आप एडवाइस भी नहीं दे सकते। कोई पूछ ले आपसे कि हैं आपने UGC NET क्वालिफाई किया है, geography से किया है, अन्य विषय से किया है, कि आप सिलेबस क्या है, क्या Smart Study है, या भविष्य में आप किसी कोचिंग संस्थान या ऑनलाइन क्लासेज में पढ़ाना स्टार्ट कर दो, तो आपको है एडवाइस देना मुश्किल हो जाएगा कि किस आधार पे तैयारी की जाती है, क्योंकि तुक्का राम नहीं बनना है आपको, तुक्का नहीं लगाना है आपको। आपको सफलता प्राप्त करनी है ज्ञान के साथ में, नॉलेज के साथ में, ताकि भविष्य में जो आपके जो आने वाली पीढ़ियाँ हैं या आपके जो पीछे जो आ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, प्रतियोगी है, उनकी आप हेल्प कर सको, उनकी सहायता कर सको। तो आज हम चर्चा करेंगे विश्वविद्यालय अनुदान आयोग अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी। अब यूजीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग है, नेट की एग्जाम करवाता है यूजीसी। जो एग्जाम आयोजित करवाता है एनटीए कराता है। एनटीए जो है एक एजेंसी है, उसके थ्रू है एक यूजीसी की जो एग्जाम्स होती है, यूजीसी और सीएसआईआर की। सीएसआईआर साइंस से संबंधित है, यूजीसी जो आर्ट्स विषय है और इसके अलावा भी काफ़ी सारे विषयों की जो है करवाती है एग्जाम्स। तो चर्चा करते हैं, सिलेबस है अपना भूगोल का सिलेबस किस आधार पर है उसकी चर्चा करते हैं। तो भू आकृति विज्ञान है अपनी पहली यूनिट है भू आकृति विज्ञान। सेकंड यूनिट का नाम है जलवायु विज्ञान। आपको ये नाम ध्यान में रखना है कि कौन सी यूनिट कितने नंबर की है। तीसरी यूनिट है समुद्र विज्ञान। मतलब तीनों तो ये हो गई भौतिक भूगोल का पार्ट हो गई, जो भौतिक भूगोल बोलते हैं, जिसको फिजिकल geography बोलते हैं, पीजी में आपने पढ़ी होगी। पीजी प्रीवियस में जो है पेपर चलता है फिजिकल geography का, फाइनल में चलता है क्लाइमेटोलॉजी एंड ओशियनोग्राफी का पेपर चलता है, तो भौतिक भूगोल बोलते हैं इसको। फिर फोर्थ यूनिट पर्यावरण भूगोल। फिर पांचवी यूनिट है इसमें जनसंख्या एवं अधिवास भूगोल। छठवीं यूनिट है आर्थिक गतिविधि का क्षेत्रीय विकास का भूगोल। सातवीं यूनिट आपको दिख नहीं रही होगी, लेकिन इसका जो नाम है सातवीं यूनिट का वो है सांस्कृतिक, सामाजिक सांस्कृतिक एवं राजनीतिक भूगोल इसका नाम है। तो अपनी है सात यूनिट हो गई इसमें, सामाजिक सांस्कृतिक, सांस्कृतिक सामाजिक जो राजनीतिक भूगोल है। इसके बाद में जो अपनी आठवीं यूनिट भौगोलिक चिंतन जो अपनी चल रही है, भौगोलिक चिंतन में अपन ने काफ़ी सारे है अध्ययन कर लिया है। जो अपनी यूनिट चल रही है भौगोलिक चिंतन है क्रमबद्ध रूप से रेगुलर चल रही है। पहले यही यूनिट स्टार्ट की थी हमने, आठवीं यूनिट है, इससे शुरुआत की थी। इससे शुरुआत होकर ख़त्म करेंगे अपन है जो बता दूंगा कि कहाँ ख़त्म करेंगे, क्योंकि अपन को उस ख़त्म करने से पहले अपन को नौ यूनिट पढ़नी है। और मैंने जैसे आपसे वादा किया है कि आपको इस चैनल पे है निःशुल्क रूप से हमेशा के लिए, किसी है एक सत्र के लिए नहीं, एक सेशन के लिए नहीं, हमेशा के लिए निःशुल्क रूप से क्लासेज मिलेगी आपको। आपके साथ में आपके छोटे भाई बहन है जो प्रतियोगिता जो भविष्य में तैयारी करेंगे, उनको यहाँ पे है निःशुल्क कोचिंग प्रोवाइड करवाई जाएगी। साथ में अन्य जो आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें भूगोल का पार्ट आता है, उसकी आपको है यहाँ पे तैयारी करवाई जाएगी, निःशुल्क रहेगी आपके लिए, फ्री सेशन रहेगा। आपका किसी प्रकार का आपको कोई चार्ज नहीं देना है, आज भी नहीं देना है तो आने वाले टाइम में भी नहीं देना है, क्योंकि कॉस्मोस यूजीसी क्लासेज का ध्येय यही है, उद्देश्य यही है कि निःशुल्क शिक्षा मिले, सबको मिले। क्योंकि मैं जिस क्षेत्र से आता हूँ, एक ग्रामीण है क्षेत्र है, मुझे पता है कि कोचिंग संस्थानों में किस प्रकार से लूटमारी होती है, ग्रामीण क्षेत्र वाले अफोर्ड नहीं कर सकते और ग्रामीण क्षेत्र वाले कोचिंग संस्थान में चले जाते हैं, लेकिन वो पढ़ाई से ज़्यादा उनको थकान हो जाती है, मन नहीं लग पाता। ग्रामीण क्षेत्रों में काम ज़्यादा रहता है क्योंकि कृषि कार्य पर आधारित है। अपन पढ़ेंगे कृषि भूगोल में कि कितनी परसेंट जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्र में कृषि पर आधारित है। और साथ में ही जो शहरी बच्चे हैं, शहर वाले स्टूडेंट्स हैं, वो है कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि पंद्रह पंद्रह बीस बीस हज़ार रुपये आपसे इसके नाम पे लूट लिए जाएंगे। तो आपको यहाँ पे है एकदम निःशुल्क रूप से करवाया जाएगा, संपूर्ण कोर्स करवाया जाएगा, हर एक एंगल से आपको तैयार किया जाएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेंगे, पीडीएफ मिलेगी, आपको जो चाहिए वो सब यहाँ पे आपको है अवेलेबल रहेगा, आपके लिए निःशुल्क रहेगा। गुरु दक्षिणा वही होगी, कौन सी होगी, जब आप है एग्जाम में सक्सेस अपनी सफलता प्राप्त कर लोगे, फिर है आप है मिलना एक बार कि हाँ सर मैंने आपसे पढ़कर है सफलता प्राप्त कर ली है, तो वो खुशी होगी ना, वो जो है टेन परसेंट डिस्काउंट वाले जो लोग हैं उनसे ज़्यादा होगी, क्योंकि उनका उद्देश्य है, व्यवसायिक उद्देश्य है उनको अपना व्यवसाय चलाना, लेकिन हमारा उद्देश्य है सहायता सहयोग करना, भूगोल का विकास करना। तो आइए चर्चा करते हैं पहली यूनिट में क्या क्या अपन को पढ़ना है भूआकृति विज्ञान में। महाद्वीपीय प्रवाह है, जो महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत है वो, प्लेट विवर्तनिकी, आंतरिक एवं बाह्य बल क्या है, अनाच्छादन एवं अपक्षय, भू आकृतिक चक्कर डेविस और पेंग। अब डेविस ने तो भू आकृतिक चक्कर कहा है, पेंग ने है मार्फोलॉजिकल सिस्टम, ये अपन चर्चा करेंगे। ढाल विकास का सिद्धांत करेंगे, प्रक्रम, भूसंचलन क्या है, भूसंचलन में भूकंपनीयता, वलन भ्रंश, ज्वालामुखी एक चैप्टर है ये पूरा। स्थल निर्माण घटना, भू आकृतिक संकट के कारण भूकंप, ज्वालामुखी, भूस्खलन और हिमस्खलन है, उनकी हम जो पहली यूनिट में चर्चा करेंगे। इतना ही आपको पढ़ना है, इससे ज़्यादा पढ़ के आपको है अभी पीएचडी नहीं करनी है।
साथ ही अपन पीएचडी करेंगे जेआरएफ करने के बाद में जब अपन जेआरएफ कर लेंगे, फिर आप पीएचडी आराम से करना, पाँच साल के लिए पीएचडी करना, विथ आपको है फेलोशिप मिलेगी। आपको हर माह है तनख्वाह मिलेगी, आपको बिना किसी नौकरी के आपको पैसा मिलेगा और साथ में आपकी है पीएचडी भी चलेगी, रिसर्च भी करोगे आप। तो अभी आपको है लिमिटेड मैटर पढ़ना है, पीएचडी नहीं करनी है, पीएचडी आपको करनी है बाद में। चलिए चलते हैं सेकंड यूनिट जलवायु विज्ञान में क्या शामिल किया है। ये जो है मैं सिलेबस बता रहा हूँ, नया सिलेबस है इसका। वायुमंडल की संरचना एवं संयोजन वायुमंडल के बारे में पढ़ना आपको। सूर्य ताप सूर्य ताप पढ़ना है, पृथ्वी का उष्मा बजट आपको पढ़ना है, तापमान पढ़ना है, वायुमंडलीय दाब और पवने, जो वायुमंडलीय दाब और पवने हैं, किस प्रकार कौन सी पवन कहाँ से कहाँ चलती है, उनकी दिशा गति क्या है, फेरल का नियम क्या है, कोरियोलिस बल क्या है, और कौन सी कितने डिग्री से कितने डिग्री के हवाएँ चलती है, कौन सी कौन से देश में चलती है, शुष्क पवन कौन सी है, गर्म कौन सी है, ये इत्यादि की अपन है चर्चा करेंगे। वायुमंडलीय परिसंचरण में वायु राशि या वातागर, ऊपरी वायुमंडल वायु संचलन, चक्रवात पत्ती, चक्रवात की चक्रवात कौन सा कहाँ चलता है, क्या चक्रवात आता है, क्या चक्रवात होता क्या है। दो प्रकार है, उष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय। फिर इंपॉर्टेंट आता है कोपेन थानथवेट का जलवायु वर्गीकरण, टिप्स पे करवा दूँगा, मेरी ज़िम्मेदारी है, और अन्यथा आप गाइड बुक से पढ़ोगे तो आपको याद होना ही नहीं है। ये सबसे हार्ड यूनिट है, आपको याद नहीं होगी, मैं अभी बता देता हूँ, और आपने पढ़ रखी तो आपको पता होगा। मैं टिप्स पे करवाने का फॉर्मूला है मेरे पास में, तो आप बने रहिए, आपको टिप्स पे मिल जाएगा। इन सौ घटनाओं में अल नीनो और लानिनो दक्षिणी दोलन क्या है, इनमें से क्या प्रभाव पड़ता है प्रशांत महासागर में, जिससे क्या होता है अपना जो है मानसून, भारत का मानसून प्रभावित होता है इन चीज़ों से कि अल नीनो, लानिनो, दक्षिणी दोलन कौन सी घटना होती है। मौसमी संकट, आपदाएँ के आपदाएँ, चक्रवात तो पहले आ गया था, उसका विस्तृत अध्ययन वहीं कर लेंगे। तड़ित झंझा, टोर्नेडो, ओलावृष्टि, उष्ण शीत तरंगे, वृष्टि प्रस्फोट, हिमझील प्रस्फोटन, यहाँ से क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं। जलवायु परिवर्तन में विगत दशकों के जलवायु परिवर्तन के साक्ष्य के कारण वैश्विक जलवायु पर मानव का प्रभाव इत्यादि है, अपनी जलवायु विज्ञान में है। चर्चा करना चाहूँगा नेक्स्ट यूनिट की समुद्र विज्ञान में। समुद्र विज्ञान का सबसे छोटा सिलेबस है, लेकिन इसमें बहुत कुछ है मेरे साथियों। और आप पसंदीदा जगह भी बता दूँगा कहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आना है, कहाँ से आता है, और सौ परसेंट आता है। महासागरीय उच्चावच, उच्चावच ढाल, मगन तट, मगन ढाल, मैदान, इतने इत्यादि जो इनके है वो है। संयोजन में तापमान, महासागरीय तापमान, घनत्व, लवणता, लवणता से क्वेश्चन आता है क्रम वाला कि कौन सी, कौन से समुद्र का, कौन सी झील का लवणता कितनी है, क्या है विश्व के संदर्भ में। गर्म ठंडी धाराएँ, कौन सी गर्म है, कौन सी ठंडी है, इसमें अपन क्या चर्चा करेंगे? प्रशांत महासागर की धाराएँ, अटलांटिक महासागर की धाराएँ और हिंद महासागर की धाराएँ। यहाँ से क्वेश्चन आता है सौ परसेंट मिलान वाला क्वेश्चन आता है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठा के देख लेना आप। ज्वार भाटा, इसमें सिद्धांत है वो। समुद्र स्थल परिवर्तन, संकट, सुनामी एवं चक्रवात चक्रवात है वही चक्रवात है जो उसमें दे रखा है ऊपर, तो अपन वहीं पढ़ लेंगे। नेक्स्ट यूनिट की चर्चा करते हैं मेरे प्यारे मित्रों। साथियों, नेक्स्ट यूनिट है पर्यावरण भूगोल। पर्यावरण भूगोल में घटक है पारिस्थितिक भौगोलिक वर्गीकरण, मानव पारिस्थितिकी क्रियाएं, पोषण स्तर, ऊर्जा प्रवाह है, चक्रण में भू रासायनिक कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ये तीनों चक्कर है चारों। खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल है, पारिस्थितिक पिरामिड है, मानवीय पारस्परिक अंतर संबंध और प्रभाव है, पर्यावरणीय नैतिकता है, गहन पारिस्थितिकी है, पर्यावरणीय संकट और आपदाएँ हैं, वैश्विक तापमान क्या है, नगरीय उष्म द्वीप क्या है, वायुमंडलीय प्रदूषण, जल प्रदूषण, ये तो पढ़ते हैं बचपन से, निबंध लिखते हैं आप तो जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण पे, यहाँ पे इतना ज़्यादा क्रेज नहीं है, इनका क्वेश्चन आने की संभावना कम है यहाँ से। राष्ट्रीय कार्यक्रम नीतियाँ में से एक क्वेश्चन हरदम पूछा जाता है आपसे, कानूनी प्राधार, और ये पर्यावरण भूगोल ऐसी यूनिट है, नौवीं यूनिट आप देख लेना फर्स्ट पेपर में। फर्स्ट पेपर में नौवीं यूनिट इससे संबंधित है, तो दोनों को अपन को है एक जगह ही पढ़ लेना है, विस्तृत रूप से पढ़ लेंगे अपन। पर्यावरणीय नीतियाँ ही वही है, अंतर्राष्ट्रीय समझौते क्या है वो, अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम एवं नीतियाँ, ब्रंटलैंड कमीशन क्या है, क्योटो प्रोटोकॉल जो पृथ्वी सम्मेलन हुई है, कार्यसूची एजेंडा ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन है, नियमों का एक समूह है, संधारणीय विकास एवं पेरिस सहमति क्या है, पेरिस है समझौता क्या है। पांचवी यूनिट है जनसंख्या एवं अधिवास भूगोल, मतलब इसमें जनसंख्या भूगोल शामिल है, पांच क्वेश्चन जनसंख्या से आने, पांच अधिवास से आने। जनसंख्या भूगोल मतलब प्रत्येक यूनिट है उसमें से कितने क्वेश्चन आने हैं, दस। कितने नंबर के आने हैं, बीस के। कितने यूनिट है, दस, एक में से बीस के आएंगे तो एक में से बीस के आएंगे कितने हो गए, दो सौ हो गए ना, दो सौ हो गए। पचास क्वेश्चन फर्स्ट पेपर के आने हैं, वो भी दो मार्क्स के, पर क्वेश्चन दो मार्क्स, सौ वहाँ से हो गए तो टोटल पेपर कितने होगा, तीन सौ का, तीन सौ का अपना टोटल पेपर होगा। ठीक है, तो चर्चा कर रहे थे जनसंख्या अधिवास भूगोल की। इसमें जनसंख्या आंकड़ों का स्रोत यानी कि 2011 की जनगणना है ना, वो देख लेना भाई, उसमें से हर बार एक क्वेश्चन आता है, मैं प्रोवाइड करवा दूंगा आपको। अपना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना आप, कौन सा, कॉस्मोस यूजीसी क्लासेज के नाम से ही टेलीग्राम चैनल है, आपको मिल जाएगा, वो टॉप पर ही मिल जाएगा। वहाँ पे 2011 की जनगणना आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, उसके आंकड़े वो देख लेना। हर बार एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन वहाँ से आते हैं, तीन क्वेश्चन भी आ सकते हैं, वहाँ से है आने की संभावना है। तो इसमें पढ़ेंगे जनसंख्या आंकड़ों का स्रोत, जनगणना प्रतिदर सर्वेक्षण, जन्म मृत्यु दर या जन्म मरण सांख्यिकी, आंकड़ों की विश्वसनीयता, त्रुटि, विश्व जनसंख्या वितरण, मापन प्रतिरूप और निर्धारण, विश्व जनसंख्या वृद्धि वृद्धि मतलब पूर्व ऐतिहासिक काल से आधुनिक काल तक जनसांख्यिकी संक्रमण क्या है, नोटेस्टीन विचारक हुए हैं। जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत है, माल्थस, सेडलर, रिचार्डो सब पढ़ाएँगे। जन्म दर, मृत्यु दर विश्लेषण, संकेतक निर्धारक और विश्व प्रतिरूप, जनसंख्या प्रवास प्रकार, कारण परिणाम और प्रतिमान मॉडल्स, जनसंख्या संरचना विशेषताएँ, आयु लिंग नगरीय ग्रामीण व्यावसायिक संरचना एवं शैक्षिक स्तर, विकसित एवं विकासशील देशों में नीतियाँ। फिर अधिवास भूगोल। अधिवास भूगोल में क्या है? अधिवास भूगोल, ग्रामीण अधिवास, प्रकार प्रतिरूप और उसका वितरण किस प्रकार है। ग्रामीण अधिवास की समकालीन समस्याएँ पढ़ेंगे। ग्रामीण नगरीय परिवास, भूमि उपयोग में बदलाव, भूमि अधिग्रहण, समय व्यवहार, इनमें से क्वेश्चन नहीं आते। इसमें मैटर देखो कितना दे रखा है, दिमाग चक्कर आ जाएगा आपका कि इतना मैटर है, लेकिन मैंने बताया Smart Study पढ़ेंगे। क्वेश्चन कहाँ से आते हैं? इस प्रकार भगवान भरोसे उसको छोड़ते हैं कि हाँ भाई भगवान, हे भगवान तू मेरा ये काम कर दे। आप वो ग्यारह रुपये का इक्कीस रुपये का प्रसाद चढ़ाते हैं, तो आपको कॉस्मोस जैसी क्लासेज में कुछ भी चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। आप तो बस है बने रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए, क्योंकि वो भी इसका फ्री आनंद ले सकते हैं। तो आपको तो बस मैंने कह दिया नहीं कि जो मैं यूनिट पढ़ा रहा हूँ उसको कहीं और से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अरे आपको फिर भी ये वहम लगता है कि सर पढ़ा रहे हैं भौगोलिक चिंतन, कैसा पढ़ा रहे हैं, क्या पढ़ा रहे हैं, तो अन्य टीचर्स की क्लासेज आप दे, लेकर देख लेना कि कौन कितना क्या पढ़ा रहा है। मैं इतना डीपली पढ़ा रहा हूँ कि आपको है बुक में नहीं मिलेगा, गाइड की तो दूर की बात होती है, बुक में नहीं मिलेगा आपको उतना मैटर। कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ रहा हूँ, हर एक एंगल से आपको तैयारी करवाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। मतलब हर एक प्रकार से आपको मैं ये परिपूर्ण करने की कोशिश कर रहा हूँ कि एग्जामिनर किसी भी कोने से दे दे क्वेश्चन है, उसको है आपको सही करना है तो करना है, एक भी नंबर वहाँ से कटना नहीं चाहिए। 20 में से 20 मार्क्स है आपके पूरे वहाँ से आ जाने चाहिए। और ये मैंने आपसे वादा किया कि इसमें से इसमें आपकी सहयोगी भूमिका मैं निभाऊंगा, लेकिन सहयोग आपका भी ज़रूरी है इसमें। अकेला टीचर क्या कर सकता है आपके लिए, वो तो इतना ही कर सकता है कि आपको बेहतरीन से बेहतरीन पढ़ा सकता है, लेकिन पढ़ना आपके बस में है, समझना आपके बस में है। आप वीडियो को पूरा देखते हो, नहीं देखते हो, स्किप कर देते हो या फ्रेंड्स के साथ में शेयर करते हो, नहीं करते हो। तो साथ ही अपन चर्चा कर रहे थे ये सिद्धांतों के बारे में। फिर है नगरीय भूमि उपयोग मॉडल, बर्गीज, होयट, होयट, हैरिस और उलमैन। फिर महानगरीय संकल्पना, वैश्विक नगर और कोर नगर, नगर आकार परिवर्तन, पूर्व नगर, ग्रामीण नगर, सीमांत, सीमांत पढ़ेंगे भी, नगर और प्रांत, मुद्रिक उपकरी नगर, सामाजिक विसंयोजन, सामाजिक क्षेत्र विश्लेषण, नगरीय गरीबी की अभिव्यक्ति, मलिन बस्ती क्या होती है, अनियमित क्षेत्र की वृद्धि, अपराध और सामाजिक बहिष्कार क्या होते हैं, इसके बारे में चर्चा करेंगे।
नेक्स्ट यूनिट है छह नंबर की अपनी आर्थिक गतिविधि और क्षेत्रीय विकास का भूगोल। कई तीन यूनिट्स का संकलन है इसमें, सॉरी इसमें कई यूनिट्स का संकलन है। आर्थिक भूगोल है, आर्थिक भूगोल में क्या पढ़ेंगे? आर्थिक गतिविधियों की व्यवस्था को प्रभावित करने वाले स्थानीय कारक जैसे प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय और चतुर्थ कारक। इनमें से क्वेश्चन आता है, मिलान वाला क्वेश्चन आता है। अब इतना आपको कौन बताएगा कि कहाँ से तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आता है ऑप्शन वाला, और कहाँ से मिलान वाला क्वेश्चन आता है। और अगर आपको विश्वास है या नहीं है वो आपकी हेडेक है। विश्वास करना होना जरूरी है आपको है बेहतर स्टडी के लिए। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठा के देख लेना, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि सर क्या बता रहे थे। फिर है प्राकृतिक संसाधन में वर्गीकरण, वितरण और संबंधित समस्याएं। प्राकृतिक संसाधन संबंध विश्व में विकसित विकासशील देशों में ऊर्जा संकट। अब यूनिट है आर्थिक भूगोल। तो आर्थिक भूगोल में क्या है, गिने चुने चार टॉपिक है। अब कई टीचर आपको ऐसे मिलेंगे कि पूरी आर्थिक भूगोल पढ़ा दी आपको, यूनिट में से है टॉपिक है चार, UGC NET में और पढ़ा दी आपको पूरी आर्थिक भूगोल। अब आप उसका क्या करोगे पूरी का? आपको तो वही मैटर चाहिए जहाँ से एग्जाम फाइट हो सके, एग्जाम क्रैक हो सके। तो वो क्या बोलेंगे, हम इतना डीपली पढ़ा रहे हैं, वैसे डीपली पढ़ा रहे हैं, वो पढ़ा रहे हैं, वो पढ़ा रहे हैं, कोई भी हो, लेकिन इतना डीपली पढ़ा के स्टूडेंट को आप करवाना क्या चाहते हो? नेट की एग्जाम करवा रहे हो या साथ में ही आप है पीएचडी करवा के और कुछ ही करवा रहे हो, उनको रिसर्च करवा रहे हो उस क्षेत्र में? तो अभी तो आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि आप एग्जाम क्रैक करो, उसके अकॉर्डिंग मैटर पढ़ो, फिर पीएचडी का पढ़ लेना भी आपको है, पीएचडी करनी है तभी आप है एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। कॉलेज लेक्चर बनना है तब पढ़ना आप आर्थिक भूगोल पूरी। अब UGC NET में चार टॉपिक आप पढ़ रहे हो, सोलह टॉपिक है, तो उसका कहीं कॉम्बिनेशन ही नहीं है। तो नेक्स्ट चर्चा करते हैं अपन कृषि भूगोल की। कृषि भूगोल है भूमि क्षमता वर्गीकरण, भूमि उपयोग नियोजन, सस्य प्रतिरूप, सस्य संयोजन विधि, वीवर दोई रफुल्ला का कृषि सिद्धांत, सस्य विविधीकरण, वान थ्यूनेन का भूमि उपयोग है नियोजन मॉडल क्वेश्चन आता है हर बार, वीवर से आता है। कृषि उत्पादकता के मापन एवं निर्धारक कारक, कृषि उत्पादकता में क्षेत्रीय विभिन्नता, विश्व की कृषि पद्धतियां, क्वेश्चन आता है हर बार। नेक्स्ट है औद्योगिक भूगोल। अब औद्योगिक भूगोल उद्योग से संबंधित है। अब औद्योगिक भूगोल में है औद्योगिक के स्थान निर्धारण के कारण क्वेश्चन नहीं आता है यहाँ से, बाई चांस बहुत कम रेयर केस में आता है। औद्योगिक स्थान निर्धारण के सिद्धांत में से क्वेश्चन आता है, हर बार आता है। वेबर का, हूवर का, ऑगस्ट लॉस का, एप्रेड का, डीएम स्मिथ का और विश्व के औद्योगिक प्रदेश आते हैं। अल्पविकसित देशों के विनिर्माण क्षेत्र पर वैश्वीकरण का प्रभाव क्या है। पर्यटन उद्योग में शामिल कर लिया गया पर्यटन को, तो उसका भी है। सूचना संचार प्रौद्योगिकी आईसीटी इंफॉर्मेशन है टेक्नोलॉजी जो है वो आपको है यूनिट नंबर जो अपनी है फ़र्स्ट पेपर में आठ नंबर यूनिट है आईसीटी है। तो वहाँ पे आपको ये इसका जो है मिल जाएगा डाटा आपको वहाँ से, लेकिन यहाँ पे भी आपको पढ़ा दिया जाएगा। ज्ञानवर्धी शिक्षा एवं अनुसंधान विकास उद्योग। नेक्स्ट है परिवहन एवं व्यापार भूगोल अपना, कि परिवहन और व्यापार भूगोल में क्या है। तो स्थानिक पारस्परिक अन्योन्य क्रिया के सिद्धांत मॉडल मतलब एडवर्ड हुलमैन जो पहले आ गए था हुलमैन अष्ट संबंधात्मक और अभिगम्यता सूचकांक मापन, स्थानीय प्रवाह मॉडल, गुरुत्वाकर्षण मॉडल क्या है, इसकी विभिन्नता, विश्व व्यापार संगठन क्या है, वैश्वीकरण, उदारीकरण, विश्व व्यापार पद्धति, अंतरा प्रादेशिक सहयोग व्यापार की संभावनाएँ समस्याएँ। फिर है प्रादेशिक विकास में क्या है, प्रारूप विज्ञान प्रदेश, औपचारिक कार्यात्मक प्रदेश, ये नया जुड़ा है टॉपिक है ना, आपको पता होगा कि ये नया जुड़ा दो हज़ार उन्नीस में। विश्व प्रादेशिक विविधता, प्रादेशिक विविधता के सिद्धांत, प्रादेशिक विकास के सिद्धांत, Heisman, Garner, Mandel, John Friedman, यहाँ से क्वेश्चन आता है। अल्पविकसित अधीन राष्ट्र का सिद्धांत, भारत में प्रादेशिक विकास एवं सामाजिक आंदोलन। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर है जहाँ भी सिद्धांत का नाम आते हैं बोल देते हैं कि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो थ्योरी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिद्धांत रखते हैं वो ये जो है भूगोलवेत्ता हुए या जो महान व्यक्तित्व हुए हैं, इनके जो सिद्धांत है इंपॉर्टेंट है। अब सामाजिक और सांस्कृतिक भूगोल में क्या है, संस्कृति की संकल्पना है, सांस्कृतिक जटिलताएं हैं, क्षेत्र एवं प्रदेश, सांस्कृतिक विरासत है, सांस्कृतिक पारिस्थितिक है, सांस्कृतिक अभिसरण है, सामाजिक संरचना प्रक्रम है, सामाजिक कल्याण है, जीवन की गुणवत्ता, सामाजिक अपवर्जन, भारत में सामाजिक समूह का स्थानीय वितरण, जातीय जनजातीय से यहाँ से क्वेश्चन आता है। धर्म भाषाएँ क्या है, पर्यावरण और मानव स्वास्थ्य क्या है, रुग्णता पारिस्थितिकी, पोषणता की स्थिति, निदान की स्थिति, वर्गीकरण और स्थानीय मौसमी वितरण, प्रतिरूप विशेषता भारत के संदर्भ में है, भारत में स्वास्थ्य सुरक्षा की योजना नीति, भारत में स्वास्थ्य पर्यटन। ठीक है, फिर राजनीति भूगोल में क्या है, यहाँ पसंदीदा जगह है, राजनीति भूगोल से क्वेश्चन आते हैं। राजनीति भूगोल पढ़ाऊंगा रेड जेल, तब आपको आएगा कि राजनीति भूगोल किससे संबंधित रेड जेल। परिसीमाएं क्या है, सीमाएं, परिसीमाएं, सरहद, विशेषकर भारत के संदर्भ में पढ़ेंगे। हार्टलैंड रिमलैंड सिद्धांत है, क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट जगह है। राजनीतिक भूगोल की प्रवृत्ति, विकास, संघवाद का भूगोल, भारत में निर्वाचन सुधार, निर्वाचन व्यवहार के निर्धारक, जलवायु परिवर्तन की भू राजनीति, भू राजनीति शब्द किसने दिया था, आ गए यहाँ पे। अब मैं पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा केजेले ने दिया था, वहाँ पे विस्तृत चर्चा करेंगे अपन। विश्व संसाधनों की भू राजनीति, भारत की हिंद महासागरीय भू राजनीति कि किस प्रकार अमेरिका ने हिंद महासागर के टापू पे अपना अधिकार कर लिया, कभी चीन करता है, कभी अमेरिका करता है। चीन ने पहले किया था भारत को घेरने के लिए, जो है हिंद महासागर के एक द्वीप पे है अपना अधिकार आधिपत्य किया था, लेकिन अभी वो भारत के अंडर में है। ये है जो सार्क, आसियान, ओपेक ये है, ईयू है। इससे हर बार क्वेश्चन आता है, हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, और यही संभावना बनती है क्वेश्चन पूछने की।
भौगोलिक चिंतन में क्या है? भौगोलिक में ग्रीक, रोमन, अरब, चाइना के हैं। भारतीय भूगोलवेत्ता भूगोलवेत्ताओं का योगदान में Varenius, Kant, Alexander Humboldt, Carl Ritter, Schiffer, Hartshorne. भौगोलिक चिंतन पर डार्विन का प्रभाव, डार्विनवाद। भारतीय भूगोल की समकालीन प्रवृत्ति, भूगोल में कार्टोग्राफी, थीमेटिक विधियों का प्रयोग, प्रमुख भौगोलिक परंपराएं, भूविज्ञान, मानव पर्यावरण अंतर संबंध, क्षेत्र अध्ययन और स्थानीय विश्लेषण। भौगोलिक अध्ययन में द्वैतवाद क्या है, द्वैतवाद पढ़ेंगे, भौतिक बनाम मानव, प्रादेशिक बनाम सुव्यवस्थित, निश्चित बनाम निश्चयवादी बनाम संभववादी, गुणात्मक मात्रात्मक, स्वरूपी बनाम नियमावेशी, प्रतिमान विस्थापन, भौगोलिक परिदृश्य, प्रत्यक्षवाद, व्यवहारिकवाद, संरचनावाद, सब कुछ अपन इसमें अध्ययन करेंगे। अपनी ये यूनिट चल रही है अभी, आप रेगुलर क्लासेज लो, आपको पता चल जाएगी क्या पढ़ रहे हैं अपन। फिर भौगोलिक तकनीकियाँ जो प्रैक्टिकल से संबंधित है, भौगोलिक सूचना एवं आंकड़ों के स्रोत, स्थानीय और गैर स्थानीय आंकड़ों के स्रोत, मानचित्र के प्रकार, मानचित्र निर्माण की विधि, अब कोरोप्लेथ, समघनत्व, वर्णमात्री, प्रवाह मानचित्र, इनको ध्यान में रखना है। मानचित्र पर आंकड़ों का निरूपण में पाई आरेख, दंडारेख, रेखारेख, जीआईएस, आंकड़ा आधार, चित्ररेखा पुंज, संदिश, आंकड़ा प्रारूप, आरोपण आंकड़ा प्रारूप, भौगोलिक सूचना तंत्र के कार्य रूपांतरण, संपादन विश्लेषण, अंकीय उत्थान मॉडल डीईएम, भूसंदर्भ, समन्वय पद्धति, मानचित्र प्रक्षेप आंकड़ा, भौगोलिक सूचना तंत्र का उपयोग, विषयात्मक, मानचित्रात्मक, स्थानिक निर्णय समर्थन पद्धति, आधारभूत सुदूर संवेदन, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम, संवेदन एवं प्लेटफॉर्म, वियोजन एवं वियोजन के प्रकार, वायु फोटोचित्र, उपग्रह प्रतिबिंब की विवेचना, वायु फोटोग्राफी की इसमें अंकीय प्रतिरूप है, प्रतिबिंब प्रक्रमण, यहाँ से भी दस क्वेश्चन आने हैं बीस नंबर के, ये भी इम्पोर्टेंट है और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि कोई, कोई टीचर इसको पढ़ाता नहीं है यूनिट को। और इसके लिए एक बुक आती है, आप ले आना अगर आप सेल्फ स्टडी करो, क्योंकि इस है ये अपन भी चर्चा करेंगे लेकिन टाइम लगेगा थोड़ा। जे पी शर्मा की बुक आती है, उससे आप अध्ययन कर सकते हो। पीजी लेवल की बुक आती है प्रैक्टिकल की, उसमें सारा मैटर दे रखा है शानदार तरीके से। और अपन यहाँ पे इसको है पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करके फिर अपन इसको सॉल्व करेंगे, इसको पढ़ेंगे अपन, लेकिन पढ़ेंगे ज़रूर, आपको हर यूनिट पढ़ाई जाएगी। जीपीएस घटक उपयोग, फिर है इसमें सहसंबंध, समाश्रयण, सूचकांकों का मापन, सूचकांक मापनी का निर्माण, संयुक्त सूचकों की संगणना, प्रधान घटक विश्लेषण, समूह विश्लेषण, आकारमिति विश्लेषण, सरिताओं का क्रमीकरण, विभाजन अनुपात, अपवाह घनत्व, अपवाह अपवर्ती बेसिन, जो परिच्छेदिकाएं हैं, प्रोफाइल से ढलान विश्लेषण है, उस तरह दर्शी वक्र, तुरंगता बार। अब इसमें लगता तो बहुत सारा मैटर हार्ड लगता है, लेकिन आपने पीजी में जो प्रैक्टिकल किया है ना उसमें से ही ज़्यादा है, और यूजी में किया है, दोनों को मिलाकर है, ये है यूनिट, और दोनों आपने किया है तो ये सॉल्व हो जाएगा। अगर आप प्राइवेट स्टूडेंट हो तो यहाँ पे आप पढ़ लेना रेगुलर रूप से, आपको है सब कुछ क्लियर हो जाएगा।
लास्ट यूनिट है अपनी भारत का भूगोल। तो भारत का भूगोल अपन संपूर्ण पढ़ेंगे, इसमें संपूर्ण ही है भारत का भूगोल, आप देख लेना इसको। भारत का भूगोल में संपूर्ण ही शामिल किया गया है मतलब संपूर्ण ही भारत का भूगोल है इसमें। और भारत का भूगोल आपके लिए इम्पोर्टेंट भी है क्योंकि आप भारत के निवासी हो हो ना भारत के निवासी, देशभक्त, सच्चे देशभक्त। तो आपके लिए ये भी इम्पोर्टेंट है भारत का भूगोल और इसको संपूर्ण पढ़ेंगे। जितनी भी सारी कंपटीशन एग्जाम है इसमें भारत का भूगोल कहीं ना कहीं पूछा पूछा जाता है एग्जाम में क्वेश्चन। तो अपन क्रमबद्ध रूप से है भारत का भूगोल भी करेंगे, पूरा संपूर्ण करेंगे। तो अपनी कितनी यूनिट मैंने बता दी आपको, टेन यूनिट बता दी। टेन में से कितने आने हैं पर यूनिट में से दस क्वेश्चन आने हैं। कितने क्वेश्चन आएँगे? सौ क्वेश्चन आएँगे। कितने मार्क्स होंगे सौ के? तो सौ क्वेश्चन इंटू दो पर मार्क्स दो का होगा, माइनस मार्किंग है नहीं तो दो सौ, दो सौ के हो गए। ये तो हुई अपनी भूगोल की बात। उसमें से क्वेश्चन आएँगे पचास पर होगा दो मार्क्स का, कितने होंगे सौ यूनिट, पचास क्वेश्चन कितने यूनिट्स में आएँगे? दस यूनिट से। पर यूनिट से कितने आएँगे? पाँच क्वेश्चन पर यूनिट से आएँगे, दस नंबर के पर यूनिट से आएँगे। फर्स्ट पेपर की बात कर रहा हूँ मैं ये। तो मैंने आपको बता दिया किस प्रकार से आपको स्मार्ट पढ़ना है। इसके अलावा आपको एक भी चीज़ नहीं पढ़नी है। कोई भी टीचर कुछ भी पढ़ाए, वो बोलेगा कि मैं आपको डीपली पढ़ा रहा हूँ, ये पढ़ा रहा हूँ, वो पढ़ा रहा हूँ, लेकिन इनके अलावा नहीं पढ़नी है, आपका ही लॉस होगा इसमें। क्योंकि अपने पास है वैसे ही मैटर काफ़ी है, उसके बाद में आप इसको और बर्डन करोगे तो ये बहुत ज़्यादा विस्तृत हो जाएगा, आपको समझ में नहीं आएगा। आप आगे वाला पढ़ोगे पीछे वाला भूल जाओगे, पीछे वाला पढ़ोगे आगे वाला भूल जाओगे। तो लिमिटेड मैटर पढ़ना मेरे प्यारे मित्रों, मेरे प्यारे साथियों, तो मेरा ये सेशन इसी पे डेडिकेट था कि आपको सिलेबस है विस्तृत रूप से मिल, मिलना चाहिए कि क्या सिलेबस है अपना। सिलेबस होगा आपके टिप्स पे तो पचास परसेंट मैं बोल रहा हूँ ना, आपका पचास परसेंट काम यहीं से हो जाएगा। पचास परसेंट काम आपका यहीं से हो जाएगा। सिलेबस आपने अगर देख लिया, पचास परसेंट सफलता मिल गई आपको। क्योंकि अधिकतर है स्टूडेंट ऐसे हैं, उनको सिलेबस का नहीं पता कि क्या सिलेबस है अपना, उनको बिल्कुल भी नहीं पता है। वो तो भेड़ चाल में लगे हुए हैं, गाइड लिए ही उठा के रख दी, रगड़ दी उसको, वो पन्ने पलटने लग गए। पन्ने पलटने में कोई मतलब नहीं, गाइड में आप देख लेना कितनी थ्योरी भरी हुई है। कोई सी उठा के देखना है ना गाइड, आपको थ्योरी मिलेगी। थ्योरी, अरे थ्योरी से करोगे क्या आप? क्वेश्चन तो उसमें गिनती की दे रखे हैं पीछे दस पंद्रह बीस पचास सौ। तो आपको है अच्छी तरीके से बेहतरीन शिक्षा अगर है, बेहतरीन रूप से आपको geography क्लास लेनी है तो आज इस चैनल को है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ में, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपके हित के लिए ये चैनल बनाया गया है और आपसे है डिस्कस करके चैनल बनाया गया है। जो काफ़ी सारे मेरे मित्र हैं, मेरे साथी हैं जो UGC NET की तैयारी कर रहे हैं, उनको है प्रॉब्लम थी कि यूनिट है, वैसे भी लॉकडाउन की स्थिति है, संपूर्ण भारत बंद है, कोचिंग संस्थानें बंद है, पारिवारिक है जो आय होती है उसके साधन ठप हो चुके हैं। तो अधिकतर जो साथी है वो कोचिंग नहीं ले पाते हैं, जो ऑनलाइन कोर्सेज चल रहे हैं वो नहीं है प्राप्त कर पाते। और ग्रामीण क्षेत्र के तो वैसे ही लॉकडाउन ना हो तो भी है उनको समस्या रहती है। तो उसको ध्यान में रखते हुए आपके लिए निःशुल्क है ये यहाँ पे क्लासेज रखी गई है। तो साथ ही मिलते हैं जो नेक्स्ट अपनी क्लास के साथ में, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में। तब तक की बाय, धन्यवाद। ये जो सिलेबस है आप अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर कीजिए, जितने भी आपके पास ग्रुप्स हैं, फ्रेंड्स हैं, सबके पास शेयर कीजिए, क्योंकि सबको है इसकी जानकारी होना बहुत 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 ज़रूरी है। सिलेबस है, आपको इतना डिटेल से कोई नहीं बताएगा कि ये सिलेबस है। और ये एनटीए आप देख रहे हो, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, अनुदान आयोग है, उसका सिलेबस है। नेट ब्यूरो दे रखा है ना, और उसका देखो ये लोगो दे रखा है, तो उसका ये प्रमाणित सिलेबस है। तो चलिए साथियों लेते हैं विदा, मिलते हैं नेक्स्ट इस जो अपना है यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, आपको नोटिफिकेशन है तुरंत मिलता रहेगा। धन्यवाद।